दोस्तों, अगर आपका फ़ोन कहीं चोरी हो गया है या आपका फ़ोन दोस्तों कहीं गिर गया है या फ़ोन आपका खो गया है तो कैसे आप अपने mobile फ़ोन को ट्रैक करके पता कर पाएंगे कि जो आपका फ़ोन चोरी हुआ है वो किस लोकेशन पे है और कौन व्यक्ति उसको यूज़ कर रहा है। आप उसकी लोकेशन को ट्रैक कर पाएंगे। मात्र पाँच मिनट में दोस्तों यहाँ पर आप अपने फ़ोन की लोकेशन को पता कर पाएंगे। आपका जो फ़ोन है वो किस व्यक्ति के पास है या किस लोकेशन पे है। आजकल हर किसी के पास स्मार्टफोन है और कभी ना कभी किसी ना किसी का जो फ़ोन है वो चोरी हो जाता है या कभी गिर जाता है रास्ते में, तो पता नहीं रहता है कि जो हमारा फ़ोन गिरा है वो किसी को मिल गया है या अभी तक नहीं मिला है, ये भी आप पता कर पाएंगे। इसके कई एक तरीके होते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि I M E I number से फाइंड कर लेते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों के पास mobile chori ho जाता है तो उनके पास I M E I number भी नहीं रहता है, तो वो I M E I number कैसे फाइंड कर पाएंगे। आप लोगों को इस वीडियो में सारा प्रोसेस जो है देखने को मिलने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देख लेना। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं, आप वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करिएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले अपने mobile phone या कंप्यूटर पर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। जैसा कि यहाँ पर हमने क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया। दोस्तों ये सारा प्रोसेस हम आपको mobile phone पर भी करके बता सकते थे, लेकिन यहाँ पर हम आपको कंप्यूटर पर ओपन कर रहे हैं जिससे कि आप अच्छे से समझ सकें। दोस्तों आपको इस क्रोम ब्राउजर को उसी जीमेल आईडी से लॉगिन कर लेना है जिस जीमेल आईडी से आपने अपने फ़ोन को लॉगिन कर रखा था, तो उसी जीमेल आईडी से आपको इसको लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमने अपने क्रोम ब्राउजर को यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी के साथ लॉगिन कर लिया है, लेकिन ये ईमेल आईडी वही होनी चाहिए जिससे आपने अपने उस फ़ोन को भी पहले लॉगिन किया था। उस फ़ोन को अगर आपने इस जीमेल आईडी से लॉगिन किया होगा तो आप आसानी से उस फ़ोन का I M E I number भी फाइंड कर पाएंगे और आप उसकी लोकेशन को अभी पता लगा पाएंगे कि ये फ़ोन जो है किस लोकेशन पे है, किसके पास है, और आप उस फ़ोन को वापस ला सकते हैं दोस्तों। तो इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले लॉगिन कर लेने के बाद अपनी जो जीमेल आइकन है ना, यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैनेज your Google account का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको इस पर ही क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सिक्योरिटी का एक ऑप्शन, तो आपको इस पर ही क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा फाइंड ए लॉस्ट डिवाइस, यानी जो आपका फ़ोन खोया है उसको आपको फाइंड करना है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है फाइंड ए लॉस्ट डिवाइस। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जिस फ़ोन को इस ईमेल आईडी से आपने लॉगिन किया होगा वो फ़ोन का जो नंबर है यानी जो मॉडल है वो यहाँ पर आपको शो करेगा।
और यहाँ पर आपको एक एरो का जो निशान दिख रहा है आपको इस पर ही क्लिक कर देना है। इस एरो वाले निशान पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का जो इंटरफेस है ओपन हो जाएगा और यहाँ पर जो लोकेशन है आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका जो फ़ोन का मॉडल है वो देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर उस फ़ोन को लास्ट टाइम कितने समय पहले यूज़ किया गया था और उसका जो यहाँ पर बैटरी का परसेंटेज है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको एक आइकन मिल जाएगा रिफ्रेश वाला, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है रिसेंटली जो भी फ़ोन का यूज़ किया गया होगा वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो फ़ोन है किस लोकेशन पे है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे कि जो फ़ोन है इस लोकेशन पे आपका जो फ़ोन है इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। आप अगर इस पर क्लिक करेंगे तो और भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जो लोकेशन है वो देखने को मिल जाएगी, एड्रेस देखने को मिल जाएगा। अगर आप उस लोकेशन पर पहुँचना चाहते हैं तो यहीं पर आपको वापस आना है और यहाँ पर ये प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके थोड़ा सा और आपको जूम कर देना है। ऐसे अगर आप जूम करेंगे तो जो फ़ोन की मेन लोकेशन है उसका आप पता कर पाएंगे। कुछ इस तरह से ये लोकेशन है जो आपको शो कर रहा होगा। और आपको अगर अपने फ़ोन का I M E I number पता करना है, अगर आपका I M E I number नहीं है तो आपको वो भी पता चल जाएगा। इसके भी कई एक तरीके होते हैं, या तो आप अपने जो mobile phone आपने लिया होगा उस समय जो बिल होगा बिल पर भी देखने को मिल जाएगा, और आपके पास अगर बिल नहीं है तो जो बॉक्स आता है उस बॉक्स में भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपके पास फ़ोन है तो वो कैसे फ़ोन से आप I M E I number निकालेंगे उसके लिए एक वीडियो हमने पहले से बना दिया है। उस वीडियो में ये भी बताया गया है दोस्तों कि अगर आप कोई फ़ोन खरीद रहे हैं तो फ़ोन को खरीदने से पहले आप फ़ोन को ज़रूर चेक कर लीजिए कि अगर आप कोई पुराना फ़ोन खरीद रहे हैं तो वो फ़ोन चोरी का है या नहीं है, तो आप कैसे पता करेंगे। उस वीडियो का जो लिंक है हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप वहां पर क्लिक करके देख सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास फ़ोन नहीं है तब आप अपने फ़ोन का I M E I number कैसे पता करेंगे, तो इसके लिए दोस्तों आपको जो यहाँ पर आपका जो मॉडल दिखाई दे रहा है फ़ोन का और ये जो आइकन बना हुआ है और ये रिफ्रेश बटन है, इसके ठीक ऊपर एक आई बटन आपको दिख रहा होगा। इस आई बटन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डिवाइस इंफॉर्मेशन में आपको I M E I number देखने को मिल जाएगा। और फर्स्ट टाइम ये जो रजिस्टर्ड हुआ था तो यहाँ पर वो डेट आपको देखने को मिल जाएगी और उस फ़ोन को लास्ट कौन से समय पर यूज़ किया गया था वो डेट देखने को मिलेगी। जो रिसेंटली यानी जो लास्ट टाइम फ़ोन का यूज़ किया गया था वो कौन सी डेट में किया गया था वो भी देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ से आप अपना I M E I number भी फाइंड कर पाएंगे दोस्तों। अगर आप अपने I M E I number को फाइंड कर लेते हैं तो कई एक तरीके हैं जिससे आप अपने खोए हुए फ़ोन को ट्रैक कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस तरह से आप अपने खोए हुए फ़ोन को ट्रैक कर पाएंगे और उस लोकेशन का भी पता लगा पाएंगे, साथ ही साथ अपने फ़ोन का I M E I number भी ढूंढ पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। दोस्तों अगर वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो एक प्यारा सा कमेंट और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।